भारतिय करेंसी के उपर एक तरफ गांधी जी की तस्वीर हैं वो वैसे ही रहनी चाहिए लेकिन दूसरी तरफ श्री गनेश जी की और श्री लक्षमी जी की तस्वीर भारतिय करेंसी के उपर लगाई जाएं लक्षमी जी को समरिध्धी की देवी माना गया गनेश जी जितने विघन होते हैं उनको हरने वाला उनको देवता माना गया विघन दूर करने वाला देवता माना गया है तो उन दोनों की तस्वीरें उसके उपर लगनी चाहिए जिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिबाल का बढ़ा दाओं गुजरात और हिमाचल परदेश के विधान सबाचनाओ के बीच करेंसी पर श्री गनेश जी और लक्षमी जी की फोटू लगाने की उठाई मांग केजरिबाल ने कहा गांधी की फोटू रहे लेकिन साथ में गनेश जी और लक्षमी जी की तस्बीर भी चापी जाए इससे देश में समरिद्धी आएगी केजरिबाल ने कहा कि 85% मुस्लिम आवादी वाले देश इंडोनेशिया की करेंसी पर गनेश जी की फोटू है तो भारत में क्यों नहीं हो सकती देखिए केजरिबाल ने प्रेस कॉनफेंस में क्या कहा है आप सब लोगों को मेरा नमश्कार, सब को मेरा प्रणाम हम सब लोग देख रहे हैं कि हमारी अर्थवेवस्था, भारती अर्थवेवस्था की स्थिती बहुत अच्छी नहीं है भारती अर्थवेवस्था काफी नाजब दौर से गुजर रही है हम सब लोग देख रहे हैं कि किस तरह से डॉलर के मुकाबले में रुपया दिन प्रते दिन कमजोर होता जा रहा है और इन सब चीजों की मार हमारे देश के एक आम आदमी को भुगतनी पड़ती है ऐसा क्यों है कि आज भी भारत एक विकास शील देश है 75 साल हो गया जादी को आज भी विकास शील देश गरीब देश माना जाता है हम सब चाहते हैं कि भारत विक्सित देश बने हम सब चाहते हैं कि भारत अमीर देश बने और हम सब चाहते हैं कि हर भारतवासी भारत का हर परिवार अमीर परिवार बने इसके लिए बहुत सारे कदम उठाने की जरूरत है बहुत सारे स्टेप्स लेने की बहुत सारे एफर्ट्स करने की जरूरत है हमें बड़ी संख्या में स्कूल खोलने है हमें बड़ी संख्या में अस्पताल बनाने है हमें बड़ी संख्या में बहुत बड़े स्तर के उपर बिजली का सडकों का infrastructure को तयार करना है efforts तभी फली भूत होते हैं जब हमारे उपर देवी देवताओं का आशिरवाद होता है efforts करने चाहिए हम सब लोग अपनी अपनी जिन्दगी में efforts करते हैं लेकिन हम कई बार देखते हैं कि efforts कर रहे efforts कर रहे नतीजे नहीं आ रहे उस वक्त लगता है कि अगर देवी देवताओं का आशिरवाद हो तो efforts फलीभूत होने लगते हैं efforts के नतीजे आने लगते हैं परसो दिवाली थी दिवाली पे हम सब लोगों ने अपने अपने घर पे श्री गनेश जी और श्री लक्षमी जी का पूजन किया हम सब लोगों ने भगवान से सुख शान्ती की प्रार्थना की हम सब लोगों ने अपने अपने परिवार के लिए देश की सम्रिधी के लिए प्रार्थना की हम ये भी देखते हैं कि जितने बिजनस करते हैं, व्यपारी हैं, इंडस्ट्रिलिस्स हैं सब लोग अपने अपने यहां अपने कमरे में जरूर लक्षमी जी की और गनेश जी की मूर्ती लगा के रखते हैं और रोज सुबह काम शुरू करने के पहले उनकी पूजा करते हैं आज मेरी केंद्र सरकार से प्रधान मंतरी जी से अपील है भारतिय करेंसी के उपर एक तरफ गांधी जी की तस्वीर है वो वैसे ही रहनी चाहिए लेकिन दूसरी तरफ श्री गनेश जी की और श्री लक्षमी जी की तस्वीर भारतिय करेंसी के उपर लगाई जाए जैसा मैंने कहा कि हमें अपनी अर्थवेवस्था को सुधारने के लिए भारत को आगे तरक्की देने के लिए बहुत सार एफ़र्ट्स की जुरूरत है लेकिन उसके साथ साथ देवी देवताओं के आशिरवाद की भी जुरूरत है अगर भारत्य करंसी के उपर एक तरफ गांधी जी की तस्वीर है वो as it is रहे दूसरी तरफ अगर लक्षमी जी की और गनेश जी की तस्वीर होगी तो इससे पूरे देश को उनका आशिरवाद मिलेगा लक्षमी जी को समरिद्धी की देवी माना गया है गनेश जी जितने विघन होते हैं उनको हरने वाला उनको देवता माना गया है विघन दूर करने वाला देवता माना गया है तो उन दोनों की तस्वीरें उसके उपर लगनी चाहिए हम यह नहीं कहा रहें कि सारे नोट बदले जाएं लेकिन जितने fresh notes छपते हैं अभी जो notes हैं वो as it is रहें लेकिन जो हर महीने fresh notes छपते हैं वो fresh notes के उपर यह शुरुआत की जा सकती है और धीरे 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 करते करते circulation में काफी मात्रा में यह वाले नए note आ जाएंगे इंडोनेशिया एक Muslim country है 85% से जादा उनकी अबादी Muslim है 2% से कम Hindu हैं वहाँ पर लेकिन उन्होंने भी अपने note के उपर गनेश जी की तस्वीर शापी हुई है तो मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत एहम कदम है जो कि केंदर सरकार को उठाना चाहिए आज मैं आप सब लोगों के माध्यम से मीडिया के माध्यम से इस देश के 130 करोड़ लोगों की तरफ से केंदर सरकार से और माननिय प्रधानमंत्री जी से अपील करता हूँ कि भारत्य करेंसी के उपर लक्षमी जी की और गनेश जी की तस्वीर लगाई जाए अगर इस पर कोई प्रशन है आपके तो अभी परसों दिवाली का जब पूजन कर रहे थे तो उस वक्त मन के अंदर एक भाव आया उस वक्त मन के अंदर एक बहुत स्ट्रॉंग भाव आया कि अगर भारत्य करेंसी के उपर अगर ऐसा हो हम सब लोग पूजन करते हैं सब लोग भाव से पूजन करते हैं तो अगर भारतिय करेंसी के ओपर भी ये हो, मैं ये नहीं कहा रहा है, ये करने से मात्र से केवल अर्थवस्ता सुद्रेगी, बहुत सारे एफ़र्ट्स करने की जरूरत है, लेकिन वो एफ़र्ट्स तब फली भूत होते हैं, जब देवी देवताओं का आशिरवाद होता है, जैसा मैं ये अमे निक्षक खेलाव होती हूं जयाता है, जैसा मैं ने कहा कि अगर इंडोनेशिया कर सकता है। प्रेशया ने भी श्री गनेश जी को चुना, तो हम भी कर सकते हैं, हमारे देश में भी हो सकता है, और लक्षमी जी के साथ, लक्षमी जी एक ऐसी देवी है, जिनको समरिध्धी और संपन्यता की देवी माना गया है. अरूप लगाने वाले तो सौ अरूप लगाएंगे, अरूप लगाने दीजिए, लेकिन मुझे लगता है कि आप किसी से भी बात कर लीजे, मैंने पिछले कुछ दिनों में कई लोगों से बात की, सब लोगों को लगा कि ये बहुत अच्छा एडिया और ये होना चाहिए. मैं कल परसों में उनको एक चिठी लिखूँगा, कलिया परसों, और उस चिठी के माधियम से भी मैं उनसे अपील करूँगा. हम पूरी तरह से तयार हैं और इन लोगों ने जितने भी एफर्ट्स किये चुनाव टालने के गलत तरीके से इन्होंने डिलिमिटेशन किया, बता रहे हैं इस तरह से कर दिया कि BJP का एरिया एक साथ कर दिया, दूसरे वोट एक साथ कर दिया, जो मर्जी कर ले हैं, लेकिन दिल्ली की जंता इनको नकारने वाली है. ये जंता को दबा नहीं सकती, जंता की आवाज है, दिल्ली की जंता ने देखा कि आम आदमी पार्टी को स्कूलों की जिम्मेदारी दी, इन्होंने स्कूल अच्छे कर दिये, आम आदमी पार्टी को अस्पतालों की जिम्मेदारी दी, इन्होंने अस्पताल अच्छे कर द दिल्ली के लोगों ने पिछले कुछ सालों में प्रदूशन के ऊपर काफी काम किया है, काफी मेहनत किया है उसकी वजए से प्रदूशन में गिरावट आई है, यह अच्छी बात है प्रदूशन बढ़ानी है अक्सर देखा गया कि जैसे जैसे विकास होता है वैसे वैसे प्रोडूशन बढ़ता जाता है, जादा वहिकल जाते हैं सडक पे, और प्रोडूशन बढ़ता है, लेकिन दिल्ली में प्रोडूशन बढ़ने की वजाए कम होने लगा है, यह यह दिखाता है कि हमारे अफर्ट सही दिशा में हैं, उन अफर्ट में और तेजी कर कि अटन्गे